Hello students, welcome again to learn with Didhiman. आज हम करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर वन, भारत का राजनीतिक विकास का सेकंड पार्ट। और आज आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। यदि आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले उसको देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो करवाए थे मैंने। और आज हम करने वाले हैं राजस्थान का एकीकरण में जो सात चरण थे उससे रिलेटेड एक एक क्वेश्चन जो है वो हम करेंगे, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हम चल रहे हैं और बुक्स में एक एक पॉइंट जो है वह मैंने इंक्लूड किया है इसमें। तो सोचिए आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा ये आज का वीडियो। वीडियो को बिल्कुल स्टार्टिंग से एंड तक देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, स्वतंत्रता के समय किसे छोड़कर पूरा राजस्थान रियासतों में बटा हुआ था? स्वतंत्रता के समय किसे छोड़कर पूरा राजस्थान जो है वो रियासतों में बटा हुआ था? तो, तो हमें पता था कि स्वतंत्रता के समय भारत में पाँच सौ बासठ रियासतें थीं, जहां तीन जो रियासतें थी कश्मीर, हैदराबाद और जूनागढ़, ये मिलना नहीं चाहती थी भारत में। लेकिन बाद में जो लौह पुरुष थे वल्लभ भाई पटेल, उनके प्रयासों से ये तीनों रियासतें जो थी वो भी मिला दी गई और टोटल पाँच सौ पैंसठ रियासतें जो थी वो शामिल हो गई। उसके बाद जब हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान में 19 रियासतें थी, तो इसमें एक रियासत जो थी वह थी अजमेर मेरवाड़ा, ठीक है। तो अजमेर मेरवाड़ा को छोड़कर पूरा राजस्थान जो है वो रियासतों में बटा हुआ था। तो वो थी देखिए अजमेर मेरवाड़ा, क्योंकि यह केंद्र शासित प्रदेश में शामिल की गई थी। स्वतंत्रता के समय राज्य में कितनी रियासतें थी और कितने ठिकाने थे? तो मैंने आपको बताया कि जो राजस्थान में 19 रियासतें थी उस टाइम, तीन ठिकाने थे और एक केंद्र प्रशासित प्रदेश, यही था वो अजमेर मेरवाड़ा जो कि रियासतों में शामिल नहीं था। चलिए नेक्स्ट है, राजस्थान में भी रियासतों का भारत में विलय किसने करवाया? तो पूरे भारत में रियासतों का पाँच सौ पैंसठ रियासतों का विलय जो है वो भारत में किसने कराया था? वल्लभ भाई पटेल ने। तो उन्हीं ने राजस्थान में भी रियासतों का विलय करवाया, ठीक है, याद रखना है, लौह पुरुष पटेल यानी वल्लभ भाई पटेल। चलिए फोर्थ है, राजस्थान के एकीकरण एवं इसके वर्तमान स्वरूप में आने का कार्य कितने समय में पूरा हुआ? राजस्थान का जो एकीकरण हुआ तो प्रथम चरण से लेकर अंतिम चरण तक वो कार्य पूरा हुआ, लेकिन इसमें कितना समय लगा? तो इसमें लगा आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। याद रखना है बहुत अच्छे से, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन।
नेक्स्ट है फिफ्थ, राजस्थान एकीकरण के सात चरण कौन कौन से थे? तो राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूरा होता है। तो उसमें जो सात चरण थे वो थे, बिल्कुल सीरीज वाइज है, क्रम से हैं ये, मत्स्य संघ, पूर्वी राजस्थान, संयुक्त राजस्थान, वृहत राजस्थान, संयुक्त वृहत राजस्थान और राजस्थान संघ व राजस्थान। क्वेश्चन सिक्स, मत्स्य संघ में कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? तो मत्स्य संघ में जो क्षेत्र आते हैं, देखिए अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली व नीमराना का क्षेत्र, ये मत्स्य संघ में आते थे। तो देखिए जो अलवर है उसे मत्स्य संघ की राजधानी बनाया गया था। ये भी आपको याद रखना है कि 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ बनाया गया था। राजस्थान का एकीकरण यहाँ से प्रारंभ होता है और मत्स्य संघ में आते थे अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और नीमराना। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हो, ए बी सी डी, ठीक है, ऐसे याद रखना, ए से अलवर, बी से भरतपुर, सी से करौली और डी से धौलपुर, और एन से आपको नीमराना का क्षेत्र जो है वो याद रखना होगा। और मत्स्य संघ में राजधानी जो है वो अलवर को बनाई गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, मत्स्य संघ कब बना? तो हमने बताया भी कि 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ बना। क्वेश्चन एट, मत्स्य संघ का उद्घाटन किसने किया व राजप्रमुख और प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? तो जो भी सात चरण थे उनके आपको डेट याद रखनी है, कब वो बना, राजप्रमुख कौन थे और प्रधानमंत्री कौन थे और उद्घाटन किसके द्वारा किया गया। ये आपको याद रहने चाहिए बहुत अच्छे से, क्योंकि यहाँ से लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था, उससे भी पहले क्वेश्चन आया था और इस बार भी यहाँ से एक क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है। मत्स्य संघ का उद्घाटन किया था केंद्रीय मंत्री एन वी गाडगिल ने। गॉडगिल ने राजप्रमुख धौलपुर शासक थे, प्रधानमंत्री शोभाराम थे। ठीक है, एक बार और रिपीट कर देते हैं। मत्स्य संघ 18 मार्च 1948 को बना। अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और नीमराना का क्षेत्र था। अलवर को राजधानी बनाया गया था। उद्घाटन केंद्रीय मंत्री एडवी गॉडगिल ने किया था। राजप्रमुख धौलपुर शासक थे और प्रधानमंत्री थे शोभाराम। चलिए एक चरण हमारा कंप्लीट होता है। आप नोट्स बना रहे हैं तो बिल्कुल नोट्स बनाते जाइए। पूर्वी राजस्थान में नौ कौन सी रियासतें थीं? पूर्वी राजस्थान में नौ कौन सी रियासतें थी? तो दूसरा चरण जो है वो पूर्वी राजस्थान है। इसमें जो रियासतें थी वह थी बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी, झालावाड़, किशनगढ़, शाहपुरा, टोंक। ठीक है, याद रखना है। अगर आप मैप जो है वो जानते हैं, मैप को आपने अच्छे से देखा होगा तो यहाँ भी थोड़ा आप आइडिया लगा सकते हो कि जब हम अलवर, भरतपुर और उसके बाद धौलपुर, यहाँ से जब हम थोड़ा सा नीचे की तरफ आते हैं तो बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी, झालावाड़, किशनगढ़, शाहपुरा, टोंक, ये पूर्वी राजस्थान की नौ रियासतें थी जिसमें कोटा को राजधानी बनाया गया था।
पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन कब हुआ और किसने किया? पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन 25 मार्च 1948 को हुआ था, ठीक है, ये याद रखना है। और उद्घाटन जो है, जो मत्स्य संघ का किया था उन्हीं ने, एन वी गाडगिल ने ही पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन किया था। तो ये बिल्कुल याद रखना अच्छे से कि जिन्होंने मत्स्य संघ का किया था उन्हीं ने पूर्वी राजस्थान का किया था, है ना। और राज प्रमुख जो थे, यहाँ कोटा को राजधानी बनाया था तो राज प्रमुख जो है वो कोटा के ही होंगे। प्रधानमंत्री जो थे वो गोकुल लाल असावा। यहाँ आपको केवल प्रधानमंत्री और पूर्वी राजस्थान की डेट जो है वो याद रखनी है। पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन 25 मार्च 1948 एन वी गाडगिल ने किया। राज प्रमुख कोटा के शासक थे, प्रधानमंत्री गोकुल लाल असावा। ये फैक्ट है जो आपको रटने ही होंगे। संयुक्त राजस्थान में किस क्षेत्र को शामिल किया गया? अब है तीसरा चरण, संयुक्त राजस्थान। इसमें शामिल किया गया जो पूर्वी राजस्थान था, पूर्वी राजस्थान यानी बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी, झालावाड़ जो था, उसमें किसको मिलाया गया? उसमें मेवाड़ रियासत जो थी उसको शामिल कर लिया गया, तो बन गया ये संयुक्त राजस्थान। संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन कब और किसने किया? इसका उद्घाटन जो है वो 18 अप्रैल 1948 को जवाहरलाल नेहरू ने किया। राज प्रमुख मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह और प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा को बनाया। अब देखिए, संयुक्त राजस्थान की जब बात की तो उसमें हमने किसको शामिल किया था? मेवाड़ रियासत। तो मेवाड़ रियासत जो थी वो राजस्थान की कोई छोटी मोटी रियासत तो नहीं थी। तो यहाँ पर जो उद्घाटन के लिए किसको बुलाएँगे? जवाहरलाल नेहरू जी को बुलाया गया, ठीक है। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा ये आपको याद करने में आसानी होगी कि जब मेवाड़ रियासत जो इतनी बड़ी रियासत को मिलाया गया तो उद्घाटन जो है वो कोई छोटे व्यक्ति द्वारा नहीं करवाया जाएगा, इसके लिए बुलाया गया था जवाहरलाल नेहरू को 18 अप्रैल 1948 को। राज प्रमुख जो है वो मेवाड़ के महाराणा ही थे और रहेंगे भूपाल सिंह, और प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा थे। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, संयुक्त राजस्थान की राजधानी किसे बनाया गया? तो राजधानी जो थी वो उदयपुर को बनाया गया। किसको बनाया गया? उदयपुर को। क्वेश्चन फोर्टीन, वृहत राजस्थान कब बना? अब हमने संयुक्त राजस्थान की बात कर ली, सबसे फर्स्ट हमने मत्स्य संघ की बात की, उसके बाद हमने पूर्वी राजस्थान की बात की, फिर संयुक्त राजस्थान बना। अब फोर्थ नंबर पर बनता है वृहत राजस्थान। वृहत राजस्थान कब बना, इसका उद्घाटन किसने किया? तो वृहत राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को बना। कब बना? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को वृहत राजस्थान बना, ठीक है। इसका उद्घाटन जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया। किसने किया वृहत राजस्थान का? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। यहाँ पर आ, लिखना भूल गई हूँ, आप ऐड कर लो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने वृहत राजस्थान का उद्घाटन किया। महाराज प्रमुख भूपाल सिंह, राज प्रमुख मान सिंह और प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
बृहत राजस्थान में कौन कौन सी रियासतों को मिलाया गया? बृहत राजस्थान में कौन कौन सी रियासतों को मिलाया गया? अब देखिए, बृहत राजस्थान में जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर। याद रखना है कैसे? Triple J B, triple J यानी जयपुर, जे से जोधपुर, जे से जैसलमेर और बी से बीकानेर। तो जयपुर को राजधानी बनाया गया था और जयपुर के जो राजा थे मानसिंह, उनको राजप्रमुख बनाया गया। ठीक है, ये याद रखना है। बृहत राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास, सरदार वल्लभ भाई पटेल उद्घाटन करता, महाराज प्रमुख भूपाल सिंह, राज प्रमुख मान सिंह, प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री और जयपुर को राजधानी। इस वाले में मैं इसलिए जोर दे रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट है, आपको ये भी याद रखना है कि कौन सा चरण जो है उसमें कौन सा बनाया गया था। ठीक है, तो हमने अभी बृहत राजस्थान के बारे में बात कर ली। तो जब यहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया था तो 30 मार्च 30 मार्च को उद्घाटन किया था उन्होंने बृहत राजस्थान का, तो उसी 30 मार्च को राजस्थान दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, याद रखना है 30 मार्च को हम राजस्थान दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट है, संयुक्त बृहत राजस्थान कौन से चरण में बना? बृहत राजस्थान की बात हमने कर ली थी कि वो चौथे चरण में बना था, उसके बाद संयुक्त बृहत राजस्थान जो है वो पांचवें चरण में बना। ये आपको याद रखना है, क्योंकि संयुक्त बृहत राजस्थान इसलिए बनाया, इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो बृहत राजस्थान था उसमें हमने मत्स्य संघ जो था, जो फर्स्ट चरण में बना था, वो हमने उसको किसी में शामिल नहीं किया था, तो वह अलग था बिल्कुल, उसको हमने यहाँ शामिल कर लिया और उसके बाद बना संयुक्त बृहत राजस्थान। नेक्स्ट है, संयुक्त बृहत राजस्थान कब बना? डेट याद रखनी है, 15 मई 1948 को संयुक्त बृहत राजस्थान बना। नेक्स्ट है, अब हमने कितने चरण कर लिए हैं? पांच चरण। ठीक है, संयुक्त बृहत राजस्थान जो है वो पांच चरण में बन चुका है, याद रखना है। संयुक्त बृहत राजस्थान कैसे बना, ये मैंने अभी आपको बताया था कि जो मत्स्य संघ था जो हमने पहले चरण में देखा था वह हमने शामिल नहीं किया था, ना दूसरे में, ना तीसरे में, ना चौथे में। यहाँ हमने शामिल कर लिया बृहत राजस्थान में और ये बना संयुक्त बृहत राजस्थान। इस तरीके से आप बिल्कुल लाइन बाय लाइन याद रखेंगे ना तो ये सातों चरण जो हैं वो बिल्कुल टिप्स पर आपको याद हो जाएंगे। संयुक्त बृहत राजस्थान किसे मंत्रिमंडल में शामिल किया गया? संयुक्त बृहत राजस्थान में किस किसे मंत्रिमंडल में शामिल किया गया? तो यहाँ पर शोभाराम कुमावत को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, राजस्थान संघ कब बना? राजस्थान संघ कब बना? तो यह बना छठवें चरण में। छठवें चरण में 26 जनवरी 1950 को राजस्थान संघ बना। अब राजस्थान जो था वो अपने स्वरूप में आ गया था। कौन से चरण में? छठवें चरण में, 26 जनवरी 1950 को।
जब हम मनाते हैं गणतंत्र दिवस। तो याद रखना है गणतंत्र दिवस की जो डेट है 26 जनवरी 1950, उसी को राजस्थान संघ जो है वो बना। नेक्स्ट है राजस्थान संघ में किस क्षेत्र को शामिल किया गया? तो जो संयुक्त वृहत राजस्थान था, जो हमारा पांचवा चरण था, इसमें हमने सिरोही जो है उसको मिलाया, ठीक है, क्योंकि सिरोही के जो लोग थे वो कह रहे थे कि हम राजस्थान में मिलना चाहते हैं। जब स्वतंत्रता से पहले जब एकीकरण हो रहा था उस समय की बात है कि संयुक्त वृहत राजस्थान में किसको मिलाया गया? सिरोही को मिलाया गया, लेकिन आबू देलवाड़ा को छोड़कर, क्योंकि क्योंकि आपको पता है कि आबू और देलवाड़ा जो है वो बम्बई रियासत में था, ठीक है। उस समय बम्बई जो था वो ब्रिटिश प्रांत में था, सॉरी रियासत में नहीं था, ब्रिटिश प्रांत में था, क्योंकि प्रांतों में बांट रखा था अंग्रेजों ने। तो आबू देलवाड़ा जो है वह आता था गुजरात की साइड, आपने अगर मैप देखा होगा गुजरात की साइड, तो हमारे जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे वो गुजराती थे, तो वो उनका था कि आबू देलवाड़ा जो है वो गुजरात में शामिल हो। इस वजह से संयुक्त वृहत राजस्थान के अंदर सिरोही को तो मिला दिया गया, लेकिन आबू देलवाड़ा को नहीं मिलाया गया। नेक्स्ट है वर्तमान राजस्थान का निर्माण कब हुआ? अब राजस्थान का जो लास्ट चरण था, जब राजस्थान जो है वो बनकर तैयार हुआ, यानी उसका एकीकरण जो है वो पूरा हुआ, तो वर्तमान राजस्थान का निर्माण हुआ सातवें चरण में। यहाँ ये वर्ड जो है आबू ये नहीं है, सातवें चरण में वर्तमान राजस्थान का निर्माण हुआ। नेक्स्ट है राजस्थान के एकीकरण के सातवें चरण में आबू और देलवाड़ा को किस समिति की सिफारिश पर राजस्थान में मिलाया गया? तो जो आबू और देलवाड़ा को हमने छोड़ दिया था छठवें चरण में, सिर्फ सिरोही को मिलाया गया था, लेकिन फिर भी जनता जो थी वो राजस्थान में मिलना चाहती थी। तो इसके लिए एक समिति का आयोजन किया गया जिसमें फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग द्वारा आबू और देलवाड़ा को भी यहाँ शामिल कर लिया गया। तो यहाँ ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको नोट कर लो कि राजस्थान के एकीकरण का जो सातवां चरण है उसमें आबू और देलवाड़ा को मिला लिया गया, लेकिन किस समिति की सिफारिश पर? फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग द्वारा इसे मिलाया गया। राजस्थान का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो ये एकीकरण जो सातवां चरण है एक नवंबर 1956 को पूरा हुआ। तो जो एकीकरण का जो प्रारंभ था वो मत्स्य संघ से हुआ था, और मत्स्य संघ कब बना था? 18 मार्च 1948, यानी 18 मार्च 1948 से लेकर 1 नवंबर 1956 तक राजस्थान का एकीकरण जो है वो पूरा हो जाता है। और इसमें जो लगने वाला समय था वो भी हमने देखा था कि इसमें जो समय कितना लगा था, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन।
क्वेश्चन 26, 1 नवंबर 1956 में राजस्थान के प्रथम राज्यपाल के रूप में शपथ किसे दिलाई गई? तो राज्यपाल के रूप में जो शपथ है वो दिलाई गई गुरुमुख निहाल सिंह। याद रखना है, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल थे गुरुमुख निहाल सिंह, क्योंकि पहले राजप्रमुख होते थे तो वो पद जो है वो समाप्त हो गया। ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट है, भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश को अलग राज्य की मांग हेतु किस व्यक्ति ने सबसे पहले आमरण अनशन किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश को एक अलग राज्य की जो मांग है वो करने वाले थे श्री रामोलू। ठीक है, ये याद रखना है, इन्होंने सबसे पहले आमरण अनशन किया था अक्टूबर 1952 में, और इसी आमरण अनशन के दौरान इनकी मृत्यु भी हो गई थी। तो आंध्र प्रदेश की जो मांग है वो करने वाले थे श्री रामोलू, कब की थी? उन्नीस सौ बावन में। नेक्स्ट है, आंध्र प्रदेश राज्य की स्थापना कब की गई और भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कब बना? तो उन्नीस सौ बावन में मांग की गई थी और उन्नीस सौ तिरपन, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में स्थापना की गई आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश जो है वो भाषा के आधार पर पहला राज्य बना था, ये याद रखने वाली बात है। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। ठीक है, तो जब मांग की क्वेश्चन आए कि आंध्र प्रदेश की जो मांग है वो कब की गई थी, तो उन्नीस सौ बावन। स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ तिरपन। भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो ये वही राज्य पुनर्गठन आयोग है जिसने हमने पढ़ा था कि आबू और देलवाड़ा को शामिल कर लिया गया था राजस्थान संघ में। तो उसी राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष जो है वो उन्नीस सौ तिरपन में बनाया गया था जस्टिस फजल अली। किसे बनाया गया था? जस्टिस फजल अली। उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन विधेयक के पास होने पर कितने राज्य बने? तो देखिए उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन विधेयक के आधार पर चौदह राज्य बने थे और छह केंद्र शासित प्रदेश थे। जो आज हम पढ़ते हैं ना अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश, तो उन्नीस सौ छप्पन में जब राज्य पुनर्गठन विधेयक पास हुआ तो उस वक्त चौदह राज्य बने और छह केंद्र शासित प्रदेश बने। और किस आधार पर बने थे ये? भाषाई आधार पर। नागालैंड राज्य कब बना? नागालैंड जो है वो उन्नीस सौ तिरसठ में राज्य बना। मिजोरम राज्य का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ सतासी में मिजोरम राज्य का गठन किया गया। नेक्स्ट है, मेघालय राज्य का गठन कब हुआ? तो जो पूर्वोत्तर राज्य हैं हम उनकी बात कर रहे हैं। मेघालय राज्य का गठन हुआ उन्नीस सौ बहत्तर में।
नेक्स्ट है, अरुणाचल प्रदेश राज्य कब बना? अरुणाचल प्रदेश बना उन्नीस सौ सत्तासी में। मिजोरम राज्य भी उन्नीस सौ सत्तासी में बना था और अरुणाचल प्रदेश राज्य का गठन भी उन्नीस सौ सत्तासी में ही हुआ था। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, पंजाब हरियाणा राज्य का गठन कब हुआ? पंजाब हरियाणा का गठन जो है वह हुआ राज्य का उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में और जो चंडीगढ़ थी वो इनकी संयुक्त राजधानी बनाई गई। नेक्स्ट है, सिक्किम को किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य बनाया गया? यह छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा राज्य बना। कौन? सिक्किम। 2000 में मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश, बिहार से कौन से राज्य अलग बनाए गए? देखिए 2000 ईस्वी में मध्य प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से और बिहार से कौन से राज्य बने? मध्य प्रदेश से बना छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड, बिहार से झारखंड, जिसमें छत्तीसगढ़ की जो राजधानी थी वो रायपुर बनाई गई, उत्तराखंड की देहरादून और झारखंड की रांची। नेक्स्ट है 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग कौन सा अलग राज्य बना? अब आंध्र प्रदेश जो है वो सबसे पहला राज्य था जो भाषाई आधार पर राज्य का दर्जा जिसे मिला था, लेकिन 2014 में आंध्र प्रदेश से भी अलग होकर एक राज्य बनाया गया और वो राज्य था तेलंगाना। तो ये था आपका अंतिम प्रश्न और आपका जो नाइन्थ क्लास का पॉलिटी का फर्स्ट चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चैप्टर हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.